जैमातादी रूठे हुए को मनाना इतना आसान नहीं होता और खास कर यदि आप किसी को अपने वश में करना चाहते हैं तो उसके लिए ये टोटका बहुत ही सरल सटीक और आसान टोटका है जो की मात्र आपको सिर्फ तुलसी के माध्यम से करना होगा तुलसी के द्वारा करना होगा और बहुत ही आसान सा टोटका है जिसको करने के बाद आप किसी को भी चाहे वह पुरुष हो या इस्तरी हो इस्तरी पुरुष को वश्मे करना चाहती हो या पुरुष इस्तरी को वश्मे करना चाहता हो चाहे कुआरा व्यक्ति हो या शादिशुदा व्यक्ति हो आप उसको अप पर अपना नाम लिखना है और दूसरे पर जिसको आप चाहते हैं जिसको प्राप्त करना चाहते हैं जिसको वश में करना चाहते हैं उसका नाम लिखना है सपोस जिसको आप वश में करना चाहते हैं उनका नाम है राम तो आपको तुलसी के पत्ते पर राम लिखना है इस प्र दोनों पत्ते खटे करके सीधे हाथ में रखने है और इस तरीके से उल्टा हाथ उपर से रखकर आपको मंत्र का उच्छारन करना है मंत्र आपको साथ बार बोलना है मंत्र है त्रीम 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 इस मंत्र का आपको उच्छारन करना है ध्यान रखेगा कि मंगलवार और शन पर रखने हैं रखने के बाद अपने मूँ को बंद कर लेना है और धीरे धीरे इन पत्तों को ग्रहण करना है जिस प्रकार से आप धीरे धीरे इन पत्तों को ग्रहण करेंगे उतनी ही तेजी से आपका जो प्रेमी या प्रेमी का है वे आपकी और खिचा चलाएगा यकीन मान ये उपाय किया हुआ है और बहुत ही फलदाई साबित हुआ है लाबकारी साबित हुआ है मात्र एक घंटे के अंदर वह व्यक्ति आपको जरूर कॉल करेगा जिसको आप वश में करना चाहते हैं और 24 घंटे के अंदर तो वह आपकी और दोड़ा चला आएगा आप यकीन नह जाते हैं ताकि आपको आपका खोया हुआ रूठा हुआ प्यार हासिल हो जाए और आपके मन की उदासी खुशाली में बदल जाए अगर आपको उपाय नहीं समझ आया है या फिर कोई अन्य वशीकरण का उपाय जानकर मागदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं तो जो बर आपको नजर आ रहा है आप इस पर संपर कर सकते हैं और गुरू माता जी से बेजिजक होकर बात कर सकते हैं जय माता दी